ओम शांति। आज आपका इकतालीसवां दिन का वरदान और आज के वरदान में परमपिता परमात्मा हमें उस युग की याद दिलाते हैं जिस युग में स्वयं वो धरती पर आकर के हम सब आत्माओं को मुक्ति, जीवन मुक्ति का ज्ञान देते हैं। ऐसा ज्ञान जिससे कि हम सारी आत्माएँ जो कि अंधकार में फंसी हुई हैं, जो कि एक काले कोयले के जैसे बन चुकी हैं। काला कोयला मतलब काम क्रोध लोभ अहंकार में फंस करके हम बिल्कुल ही काली बन चुकी हैं, तो हमें उस काले कोयले से हमें डायमंड जैसे बनाते हैं परमात्मा। और वो डायमंड का हमें ये युग है और वो डायमंड जैसी हमारी स्थिति बनाने के लिए परमात्मा हर दिन हमें मेडिटेशन ब्रह्मा कुमारीज में और हर दिन हमें रूहानी ज्ञान, दैट मीन्स स्पिरिचुअल ज्ञान सिखाते हैं। और इसी स्पिरिचुअल ज्ञान में से आज का एक वरदान मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और इस वरदान में परमात्मा हमें हीरे तुल्य बनाने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही सहज तरीका बताते हैं। आइए देखें कैसे होता है वो। ओम शांति। वरदान, हर हीरे तुल्य युग में, इस हीरे तुल्य युग में हीरा देखने और हीरो पाठ बजाने वाले तीव्र पुरुषार्थी भव। तो परमात्मा ने इस युग को बोला है हीरे तुल्य युग। कोयले से क्या बनना हमें? हीरा जैसा बनना। हीरा देखने और हीरो पाठ बजाने वाले तीव्र पुरुषार्थी भवा। इसके एक्सप्लेनेशन में जाते हैं। जैसे जौहरी, एक जो ज्वेलर होता है, उसकी नज़र सदा हीरे पर रहती है। उसको पता होता है कि कौन सा सच्चा हीरा है, कौन सा झूठा हीरा है। वो सोना और हीरा है, उसमें से हीरे को ज़्यादा मूल्यवान समझता है। आप सब भी ज्वेलर्स हो, तो आज हमें क्या टाइटल दे दिया? हम भी क्या हैं? ज्वेलरी हैं। हम भी क्या हो गए? ज्वेलर हैं। कैसे? आपकी नज़र पत्थर की तरफ ना जाए। अब इंसान के अंदर या तो पत्थर देखने की आदत होती है या तो उसके अंदर होती है क्या? डायमंड देखने की आदत। तो आप क्या चुनना चाहेंगे? पत्थर चुनना चाहेंगे कि डायमंड चुनना चाहेंगे अपनी लाइफ में भी? ज़रूर आप कहेंगे डायमंड भी एक पत्थर है लेकिन एक कीमती पत्थर है, तो डायमंड क्यों ना चुने? तो बाबा कहते हैं हीरे को देखो। तो हमें कैसी आदत बनानी है? हीरे को देखने की आदत बनानी है। मतलब हर एक की विशेषता पर ही नजर जाए। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस है और ये प्रैक्टिस ना होने के कारण इस कलयुग में हम हर एक के अंदर कालापन देखते आए हैं। हर एक के अंदर गलतियां ढूंढना, हर एक के अंदर खामियां ढूंढना, हर एक के अंदर मिस्टेक्स ढूंढना, जिस कारण से हम आत्माएं भी काली होती गईं। अपने अंदर अहंकार आता गया कि मैं तो उससे बेहतर हूँ, वो क्या समझते हैं अपने आप को, मैं उनसे बेटर कर सकता हूँ। तो इसी कारण हम आत्माएं काले होते गए, हम परमात्मा से दूर होते गए।
और परमात्मा कहते हैं ये काली नज़र के कारण ही क्या हो चुका है, हमने लोगों से बददुआएं कमाई हैं, दुआएं कम कमाई हैं। तो बाबा कहते हैं आपकी नज़र पत्थर की तरफ ना जाए, हीरे को देखो, हर एक की विशेषता पर ही नज़र जाए। तो दृष्टि कैसी हो जाए हमारी कि अगर देखते हुए भी हर एक आत्मा के अंदर क्या खूबियां हैं, क्या अच्छाइयां हैं। तो ऐसा एक ज्वेलर बनने के लिए कह रहे परमात्मा में, ऐसा एक जौहरी बनने के लिए कह रहे हैं। पार्ट भी हीरो, युग भी हीरे तुल्य। तो पार्ट कैसा बनेगा हमारा? अगर हम औरों के अंदर खामियां देखेंगे तो हम एक विलन बन जाते हैं। जब हम औरों के अंदर अच्छाइयां देखते हैं तो हम क्या फैलाते हैं? हम फैलाते हैं केवल अच्छी भावनाएं। तो पार्ट भी कैसा होगा? हीरो जैसा होगा। तो अच्छा देखने वाला हमेशा हीरो बनता है, वो हर एक के अंदर अच्छाइयाँ देखता है और सबकी इच्छाइयों को इस्तेमाल करके वो किसी महान कर्तव्य या महान कार्य को पूर्ण करता है। लेकिन जब कोई आत्मा किसी के अंदर बुराइयां देखती है, या अगर हम किसी के अंदर बुराइयां देखते हैं तो हम एक ईवल पार्टधारी, मतलब कि एक विलन का पार्ट अपनाते हैं और हम सबके अंदर बुराइयां देख करके सबको गिराते रहते हैं नीचे। तो बाबा कहते हैं पार्ट भी कैसा होगा हमारा? हीरो जैसा, क्योंकि हम क्या करेंगे, हम सबके अंदर अच्छाइयां देख करके उनके गुणों को इस्तेमाल करके हम परमात्मा का कार्य आगे बढ़ा पाएंगे। युग भी हीरे तुल्य होगा। तो हमारा ये जो युग है, हमारी अपनी लाइफ जो है, इस युग में हमारा युग भी कैसे महसूस होगा? हमें हीरे तुल्य महसूस होगा, मन शांत होगा, स्वच्छ होगा, क्लीन होगा बिल्कुल। तो हीरा ही देखो तब अपने शुभ भावना की किरणें सब तरफ फैला सकेंगे। अब किसी के अंदर, सबके अंदर बुराइयां देखने की आदत है, किसी के अंदर सबके अंदर मिस्टेक्स देखने की आदत है, तो वो आत्मा कभी किसी के लिए शुभ भावना, शुभ कामना रख नहीं सकती, क्योंकि उसका मन ही काला बन चुका है। तो वैसे काले मन से, ऐसे काले पात्र से वो कैसे किसी का भला कर पाएगी, वो काले कैसे किसी को दुआ दे पाएगी। तो परमात्मा कहते हैं हीरा ही देखो तब, कंडीशन है ये, तब अपने शुभ भावना की किरणें सब तरफ फैला सकेंगे। तो इसी तरीके से संबंध में देखें, अगर एक माँ अपने बच्चों के अंदर बुराइयां देखे तो वो कभी भी अपने बच्चों को आशीर्वाद, शुभ भावना, शुभकामना नहीं दे सकती। उसी तरीके से एक पति अपनी पत्नी को और पत्नी अपने पति को, या पति पत्नी अपने संबंधियों को, अगर उनके अंदर बुराइयां ही देखें तो वो शुभ भावना कभी दे नहीं सकते हैं। जिस कारण से आज सारी दुनिया किसमें आज दुख में है। संबंध भी आज आपस में कैसे हैं? दुखी हैं। क्यों? हम एक दूसरे के अंदर कमियां देखते हैं। तो परमात्मा कहते हैं ये आदत को बदलना है। आदत को बदलने के लिए महत्वपूर्ण ये है कि परमात्मा का परिचय लेना, मेडिटेशन सीखना, और साथ ही साथ परमात्मा का ये जो अमूल्य ज्ञान है इस हीरे तुल्य युग में, उसको आकर के ब्रह्मा कुमारी में लेना। तो बाबा कहते हैं वर्तमान समय इसी बात का विशेष अटेंशन चाहिए, है ना, क्योंकि हमारे अंदर कभी-कभी क्या होता है, औरों के अंदर गंदगी देखना, औरों की बुराइयां करने से हमारे अंदर टेंशन बढ़ती है। तो बाबा कहते हैं कि वो सारी चीज़ों को देख करके अपनी टेंशन मत बढ़ाओ, क्या करो? अटेंशन दो कि मैं सबके अंदर क्या करूँ? अच्छाइयाँ देखूँ तो हमारी टेंशन खुद ही कम हो जाएगी। क्योंकि जो बुराइयाँ देखता है औरों के अंदर, वो हमेशा अपने आप को अकेला महसूस करेगा, उसको सारा काम बोझ महसूस होगा। लेकिन जो आत्मा औरों के अंदर अच्छाइयाँ देखती है, उसको सबके अंदर अच्छाइयाँ देखेंगे, वो खुद भी हल्की रहेगी, औरों को भी हल्की बनाएगी, तो वो आत्मा सारा कार्य आराम से कर पाएगी। जब आपका मन अच्छा नहीं होता है, आप खुद ही सोचिए, आपके मन के अंदर खोट है, आपके मन के अंदर और कोई बुराई है, तो क्या आप जाकर के उस आत्मा से पूछ सकते हो कि मेरे को प्लीज़ इसमें हेल्प कर दो? जबकि आपने सोचा हुआ कि उसके अंदर ये सारी बुराइयाँ हैं, तो आपको उस आत्मा से भी सहयोग नहीं मिलेगा, या सहयोग मानने की आपके अंदर शक्ति भी नहीं रहेगी। तो जब हम औरों के अंदर अच्छाइयाँ देखते तो हम, हमारे अंदर शक्ति आती है, हम उनको आंखों में आके देख सकते हैं और साथ ही साथ उनसे हम सहयोग भी पा सकते हैं। तो बाबा कहते हैं ऐसे पुरुषार्थी को ही तीव्र पुरुषार्थी कहा जाता है। पुरुषार्थ करना मतलब मेहनत करना, स्पिरिचुअल मेहनत करना, अपने आप को स्वच्छ बनाने का। तो आज ये बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत ही ब्यूटीफुल वरदान, जिससे कि आपको शांति मिले, आपके मन की बुद्धि को स्थिरता मिले। तो इसी के साथ में आपको इस वरदान के साथ में मैं छोड़ता हूँ। ओम शांति।